कि सनातन धर्म वह हिंदु धर्म में कई ऐसे रित्ती दिवाज है जिनको कलने से माल की क्रपवरस दिये हैं अलावलक बद आधि पूजन करने का अलावलक मेदू बताया का जिसमों सितला अश्रमी प्रूसे अश्रमाने गई हैं इस दिन यह माननेता है कि सितला माता को खंडा भोग लगाना चाहिए जिसे बासी भोग भी मान सकते हैं हर देवी देव्डा को बनाने के लिए हम ताजा भोग बनाते हैं और जल से जल उनको भोग लगाया जाता है विकन सितला इसमें कि भोग एक दिन पहले ही बन जाता है उट सुबह सुबह दम मुरद में इसकी कुजा कि जाती है यह बद करने से बीमारिया दूर होती है आई पंडितजी से वानते इस विदी के बारे विस्तार स्था जिनका महत्व अत्यारिक बताया गया है भारत अनेक विवित्ता वाला देस है अनेक देवियों में एक सितला सरूप भी देवी का रूप कहा गया है यह सितला सरूप देवी का रूप जो सितलता का प्रतीक है जो वेक्ती में सितलता बनाई रखे ता मानसिक सितलता ता सारिक सितलता का भी इसमें महत्व कहा गया है और देवी सितला का इस दिन पूजन किया जाता है सब्तमी और रश्टमी को सितला मता का पूजन किया जाता है इस दिन मता सितला का पूजन करकर के उनको ठंडा भोग लगाया जाता है कि एक दिन पहले घर की सफाई करकर के सुद्ध भोजन बनाया जाता है चावल, पूड़ी, भलवा जो भी है और गुजिया वगरा यह पक्वान बना करकर के देवी का पूजन किया जाता है सब्तमी और रश्टमी के दिन यहाँ पर देवी का पूजन के अनेक प्रकार से लाव प्राप्त होता है और देवी का व्रद भी किया जाता है कि उस दिन घर में चूला नहीं जलता तथा देवी सितला माता का पूजन ठंडा सिला जिसे कहते हैं बसोडा कहा जाता है कहीं जगे ठंडा सिला कहा जाता है उस दिन देवी का पूजन करने के पश्चात ही घर में कुछ आग जलाए जात उसमें देवी का पूजन करने से का यह महत्व है कि इस पूजन से जो चिकन पोक्स होते हैं चेचक रोग आदी अनेक प्रकार के दुष्ट प्रभाव बच्चों में देखने को मिलते हैं उन रोगों के सांती के लिए देवी सितला का पूजन किया जाता है उनके पूजन से अनेक प्रकार के कार्यों में अगर बाधा भी आ रही हो तो इनके पूजन करने से वो नश्ट होती है और अपने जीवन में सांती बनाये रखने के लिए देवी सितला का पूजन किया जाता है प्रकार सितला माता का सरूप कहा गया है और यह देवी का ही एक स बनाया जाता है सब्तमी अश्टमी को यह तहवार बनाया जाता है यह इस बार एक तारीक को सब्तमी आ रही है और दो तारीक को अश्टमी का पूजन कहा गया है